हेलो एवरीवन, फिर से स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel A B T Antil biology tutorial और मैं हूं आपका अपना दोस्त संदीप अंतिल। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अगर आप नए हो तो चैनल को SCRIBE करें। आज हम डिस्कस करेंगे COMPLEMENTATION TEST। ये CSIR NET का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे काफ़ी बार question पूछे जाते हैं, 2 मार्क्स में भी question पूछे जाते हैं और 4 मार्क्स में भी question पूछे जाते हैं। इसलिए आज की इस वीडियो में COMPLEMENTATION TEST का जो कंसेप्ट है इसको हम बिल्कुल अच्छे से समझेंगे और CSIR NET में से किस तरीके से question पूछे जाते हैं ये सब भी डिस्कस करेंगे। COMPLEMENTATION TEST को समझने से पहले जेनेटिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हमारे माइंड में होने चाहिए। फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि मेंडल ने कहा था कि वन जीन रिस्पॉन्सिबल है एक पर्टिकुलर फिनोटाइप के लिए। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि 1906 में बेटेसन एंड पन्नट ने कहा था कि टू डिफरेंट जीन रिस्पॉन्सिबल है एक पर्टिकुलर फिनोटाइप के लिए। In sweet pea plant gene C and gene P interact करते हैं एक दूसरे के साथ टू प्रोड्यूस ए पर्पल पिगमेंट। अगर इन दोनों में से किसी भी जीन में होमोजाइगस रिसेसिव म्यूटेशन हो जाती है तो पर्पल पिगमेंट सिंथेसाइज नहीं होएगा। तो पर्पल पिगमेंट सिंथेसाइज कब होएगा? तब ये दोनों जीन हेटेरोजाइगोट कंडीशन में प्रेजेंट होंगे या फिर होमोजाइगस डोमिनेंट कंडीशन में प्रेजेंट होंगे, तभी जाके पर्पल पिगमेंट सिंथेसाइज होएगा। तो जहाँ पे पर्पल पिगमेंट सिंथेसाइज हो रहा है यहाँ पे जीन सी और जीन पी कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, तो यहाँ पे COMPLEMENTATION हो रही है। लेकिन जहाँ पे पर्पल पिगमेंट सिंथेसाइज नहीं हो रहा तो यहाँ पे कोई भी COMPLEMENTATION नहीं हो रही है। अब हम बात करते हैं COMPLEMENTATION TEST की। यहाँ पर दो प्लांट है, plant A and plant B, दोनों का जो फिनोटाइप है वो पर्पल है, ठीक है। अगर दोनों में होमोजाइगस रिसेसिव म्यूटेशन हो जाती है तो जो दोनों का फिनोटाइप है वो हो जाता है वाइट फिनोटाइप। COMPLEMENTATION TEST हमें यही बताता है कि ये दो होमोजाइगस रिसेसिव म्यूटेशन हो रही है जो कि सेम फिनोटाइप प्रोड्यूस कर रही है, ये दोनों दोनों प्लांट्स के अंदर सेम जीन में हो रही है या फिर सेपरेट जीन में हो रही है। अगर म्यूटेशन सेम जीन में हो रही है तो वहाँ पे कोई COMPLEMENTATION नहीं होगा, अगर म्यूटेशन सेपरेट जीन में हो रही है तो वहाँ पे COMPLEMENTATION होएगा। ऐसा क्यों हो रहा है, अब इन्हें हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट केस लेते हैं जहाँ पे म्यूटेशन सेपरेट जीन में हो रही है। तो case first, mutation in separate gene. तो पेरेंट ए के अंदर जो म्यूटेशन है वो जीन सी के अंदर और पेरेंट बी के अंदर म्यूटेशन जीन पी के अंदर है। तो हमने अभी डिस्कस किया था अगर इनमें से कोई भी एक जीन होमोजाइगस रिसेसिव कंडीशन में प्रेजेंट होगा तो पर्पल पिगमेंट सिंथेसाइज नहीं होएगा, तो इसी वजह से इसका जो फिनोटाइप है वो है वाइट। और यहाँ पे भी जो जीन पी है वो होमोजाइगस रिसेसिव कंडीशन में प्रेजेंट, तो यहाँ भी पर्पल पिगमेंट सिंथेसाइज नहीं होएगा, तो इसका भी जो फिनोटाइप है वो है वाइट। और जो वाइट फिनोटाइप होता है ये होता है म्यूटेंट फिनोटाइप, ठीक है। अगर हम इन दोनों म्यूटेंट पेरेंट को क्रॉस कराएं तो क्या होएगा, क्रॉस कराने जो ऑफस्प्रिंग आया वो आया वाइल्ड टाइप, यानी कि पर्पल इन फिनोटाइप। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर दोनों जीन हेटेरोजाइगोट कंडीशन में प्रेजेंट है और यहाँ पर जो डोमिनेंट कॉपी है जीन पी की ये आई है पेरेंट ए से, और जो डोमिनेंट कॉपी है जीन सी की ये आई है पेरेंट बी से। जो dominant copy of gene C and dominant copy of gene P complement करेंगे एक दूसरे के साथ और पर्पल पिगमेंट सिंथेसाइज कर देंगे। तो इसी वजह से यहाँ पे COMPLEMENTATION हो रहा है। और COMPLEMENTATION कब हो रहा है? जब म्यूटेशन सेपरेट जीन में है, म्यूटेशन इन सेपरेट जीन।
जब ऐसी कंडीशन होती है, जब दो, दो म्यूटेंट पेरेंट से वाइल्ड टाइप ऑफ स्प्रिंग आता है तो यहाँ पर जो जीन्स है वे डिफरेंट कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर जो जीन्स है वे बिलोंग कर रहे हैं डिफरेंट कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से। बिल्कुल सिंपल है, अगर दो म्यूटेंट पेरेंट से वाइल्ड टाइप ऑफ स्प्रिंग आता है तो मतलब जो म्यूटेशन है वो सेपरेट जीन में है और वहाँ पे कॉम्प्लीमेंटेशन होएगा और जो जीन्स है वे बिलोंग करेंगे डिफरेंट कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से। अब हम, अब हम केस टू लेते हैं जहाँ पर म्यूटेशन सेम जीन में लेकिन जो उसकी लोकेशन है वो डिफरेंट है। पेरेंट फर्स्ट है इसके अंदर म्यूटेशन जीन सी में है और पेरेंट बी के अंदर म्यूटेशन सी में है, लेकिन जो इनकी लोकेशन वो डिफरेंट है। जीन सी पेरेंट ए के अंदर जीन सी के स्टार्टिंग में म्यूटेशन है और पेरेंट बी के अंदर बिल्कुल जीन सी के एंड में है। तो यहाँ पर भी जो जीन सी है वो होमोजाइगस रिसेसिव कंडीशन में, जिसकी वजह से यहाँ पे पर्पल पिगमेंट नहीं सिंथेसाइज हो पाएगा और जिसकी वजह से इसका जो फिनोटाइप है वो वाइट है। और यहाँ पे भी gene C homozygous recessive condition में है, जिस वजह से इसका भी जो फिनोटाइप है वो वाइट है। जब हम ऐसे म्यूटेंट पेरेंट को क्रॉस कराएंगे तो क्या होएगा, जो ऑफ स्प्रिंग आएगी वो भी म्यूटेंट आएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो जीन है, जीन सी है वो होमोजाइगस रिसेसिव कंडीशन में प्रेजेंट है। एक म्यूटेंट कॉपी हमारी पेरेंट फर्स्ट से पेरेंट ए से आ रही है और second mutant copy parent B से आ रही है। अगर gene C homozygous recessive condition में है तो ये जीन पी के साथ कॉम्प्लीमेंट नहीं कर पाएगा और जिसकी वजह से पर्पल पिगमेंट है वो यहाँ पे सिंथेसाइज नहीं हो रहा। इसलिए हम कहते हैं अगर म्यूटेशन सेम जीन में हो तो कॉम्प्लीमेंटेशन नहीं होता, नो कॉम्प्लीमेंटेशन। ठीक है, अगर म्यूटेशन सेम जीन में है तो वहाँ पे कोई कॉम्प्लीमेंटेशन नहीं होएगा। जब ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पे म्यूटेंट पेरेंट से म्यूटेंट ऑफस्प्रिंग ही आ रहा है तो वहाँ पर जो जीन्स है वे बिलोंग करते हैं सेम कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से। तो दोस्तों जो COMPLEMENTATION TEST है उसको हम सिस ट्रांस टेस्ट भी कहते हैं। ये हमें यही बताता है कि जो म्यूटेशन में डिफरेंट जीन में हो रही है या फिर सेम जीन में हो रही है। अगर दो म्यूटेंट पेरेंट प्रोड्यूस करते हैं एक वाइल्ड टाइप ऑफ स्प्रिंग को, तो मतलब वहाँ पे जो म्यूटेशन है वो डिफरेंट जीन में हो रही है और वहाँ पे COMPLEMENTATION होएगा और जो जीन्स है वो बिलोंग कर रहे हैं डिफरेंट COMPLEMENTATION ग्रुप से। अगर दो म्यूटेंट पेरेंट प्रोड्यूस करते हैं म्यूटेंट ऑफस्प्रिंग को ही, मतलब वहाँ पे जो म्यूटेशन है वो सेम जीन में हो रही है, वहाँ पे कोई COMPLEMENTATION नहीं होगा, जो जीन है वो बिलोंग करेंगे सेम COMPLEMENTATION ग्रुप से। तो दोस्तों ये था हमारा COMPLEMENTATION TEST का कंसेप्ट। इसमें हमें यही बात याद रखनी है कि अगर पेरेंट की क्रॉस कराने से वाइल्ड टाइप ऑफस्प्रिंग आता है तो वहाँ पे COMPLEMENTATION हो रही है और जो जीन्स है वे बिलोंग कर रहे हैं डिफरेंट COMPLEMENTATION ग्रुप से। अगर पेरेंट की क्रॉस कराने से म्यूटेंट ऑफस्प्रिंग आ रहा है तो वहाँ पे COMPLEMENTATION नहीं हो रही और जो जीन्स है बिलोंग कर रहे हैं सेम COMPLEMENTATION ग्रुप से। अब हम डिस्कस करेंगे COMPLEMENTATION TEST से रिलेटेड कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं CSIR NET में। तो दोस्तों एक क्वेश्चन है जो कि जून 2013 में पूछा गया था, ठीक है। तो एक COMPLEMENTATION TEST का रिजल्ट दे रखा है और इसमें जो जीरो है वो इंडिकेट कर रहा है नॉन COMPLEMENTATION यानी कि म्यूटेंट को, और प्लस इंडिकेट कर रहा है COMPLEMENTATION यानी कि वाइल्ड टाइप को। इस जीरो की जगह माइनस भी हो सकता है, तो exam में माइनस आया जीरो आया उसका मतलब है म्यूटेंट है। तो दोस्तों हमें इसमें सिर्फ यही कंसेप्ट याद रखना है, अगर दोनों पेरेंट ही क्रॉस कराने के बाद म्यूटेंट ऑफस्प्रिंग आ रहा है तो मतलब क्या ये बिलोंग कर रहे हैं सेम COMPLEMENTATION ग्रुप से। तो हमें इसमें फोकस क्या करना है, हमें इसमें फोकस करना जीरो के ऊपर यानी कि म्यूटेंट टाइप के ऊपर, म्यूटेंट के ऊपर। अगर हम वन की क्रॉस कराते हैं सिक्स के साथ तो म्यूटेंट आ रहा मतलब ये बिलोंग कर रहे हैं सेम COMPLEMENTATION ग्रुप के साथ, और वन की क्रॉस कराते हैं हम थ्री के साथ मतलब ये बिलोंग कर रहे हैं सेम COMPLEMENTATION ग्रुप से, तो और वन की कराते हैं हम वन के साथ तो यहाँ पे भी म्यूटेंट आ रहा है मतलब ये भी कर रहा है सेम COMPLEMENTATION ग्रुप से। तो यहाँ पे वन सिक्स और थ्री बिलोंग कर रहे हैं सेम COMPLEMENTATION ग्रुप के साथ, वन सिक्स और थ्री बिलोंग कर रहे हैं सेम कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से, ठीक है। अगर हम टू की क्रॉस करा रहे हैं टू के साथ तो तभी म्यूटेंट आ रहा है, मतलब टू बिलोंग कर रहा है एक डिफरेंट कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से, ठीक है। अगर थ्री की क्रॉस कराते हैं हम सिक्स के साथ तो भी म्यूटेंट आता है, और थ्री की क्रॉस कराते हैं थ्री के साथ तो तब भी म्यूटेंट आता है। मतलब थ्री और सिक्स बिलोंग कर रहे हैं सेम कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से, और ये हमें पहले ही पता चल चुका है कि सिक्स और थ्री बिलोंग कर रहे हैं सेम कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से। जो पहले आ चुके हैं हम उन्हें अलग से नहीं मेंशन करते, ठीक है। अगर हम फोर की क्रॉस कराते हैं फाइव के साथ और फोर के साथ तभी म्यूटेंट आ रहे हैं, तो फोर और फाइव बिलोंग कर रहे हैं सेम कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप से, तो फोर और फाइव बिलोंग कर रहे हैं एक अलग कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप में, ठीक है। और फाइव और सिक्स पहले ही आ चुके हैं, ठीक है। तो हमारे पास कितने कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप है, तीन कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ठीक है। फर्स्ट कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप में कौन कौन है, वन, सिक्स और थ्री, और सेकंड में सिर्फ टू है, और थर्ड कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप में फोर एंड फाइव। तो दोस्तों इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आई होप आपको COMPLEMENTATION TEST का कंसेप्ट अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे, तब तक इसको रिवाइज करिए। Take care, bye bye.